आयोध्या में साधू संतों की अगर बात हो रही है, यहां के अध्यात्म की चर्चा हो रही है, संतों की राय ली जा रही है, प्रान पतिष्ठा से जुड़ी जानकारी अगर पूची जा रही है, और क्या राजनीती में चल रहा है, उस पर भी अगर चर्चा की जा रही है, त बहुत-बहुत स्वागत है आपका महांसूर अधास जी न्यूस 18 पर जै श्री राम जै हनुमान जी, आपका नाम ही सूरजदास है, सुरज की लालिवा में इस वक्त आप नजर भी आ रहे हैं, और पूरी अयोध्या इस वक्त राम मय है, हनुमान मय है, आस पास भजन चल रहे हैं सबसे पहले कोई स्तुती व्रान प्रतिश्चा और संतों की भावनाओं को लेकर अगर आप सुनवा पाएंगे और धेर सारी बाते होंगे उसके बाद तनगन साम निज आयुद भुझ चारी बोशन बन माला नैन विसाला सोबा सेंदो खरारी करदूई कर जोरी अस्तुति तोरी कई भी धिकरू अनंता मान यह स्तुति जो आपने हमें सुनाई है और जैसे ही इनके बोल शुरूते हैं आप देखिए इनको सुनने के लिए इनकी मधूरवानी को सुनने के लिए लोग खुदी यहाँ पर आके इकटे हो जाते हैं और बड़े आराम से बैट जाते हैं बड़ा अच्छा लगता है छो जहां से मिली और आपके गुरु कोन है अब तक क्या-क्या सीखा है आपने हमारे गुरु स्री स्री धर्यार जी महाराट थे जहां पहले सिक्ष्चां में लेते थी अब महराजी जिसके यहां अम्हाँ उत्तरा अधिकारी हैं वहां के स्री शिर्पदाजी महाराजी चनाचर स्ट्रोज्ट, सूक्तियां, पाठ चाहेंगे? अब काम कांट सिखे रहा हूँ, अब कंठेस्ट नहीं है लिकिन बभबान की घिरपा रही तो हम भी बेट कंठेस्ट करेंगे श्री राम के लिए हनुमान जी के लिए आपको यह ऐसा अस्त्रोच सुनाना चाहेंगे हमारे दर्श्रकुम को उसका अर्थ आप बताना चाहेंगे इसका मतलब है हनुमान जी इतने बद्धाली थे खिर्वी वो नम ही रहते थे आप हनुमान जी के स्वरूप से बहुत ज़्यादा चुड़े हैं हमें पता चलाए कि आप राजनेतिक राय भी रखते हैं राजनेतिक विश्यों पर भी बोलते हैं आयोध्या जो ना सिर्फ श्रीराम की जन्म स्थली है बलकि इसके साथ हो रही राजनेति से भी क्या परिचित हैं सत्ता पक्ष क्या कह रहा है विपक्ष क्या कह रहा है प्रान प्रतिष्ठा को लेकर प्रतिष्ठा को रहा है यहां राम मंदिर अगर बन रहा है तो उनके से योग करना चाहिए तिपड़ी नहीं करना चाहिए आईए आप दरसं कीजिए आपका उधार भी यह भी कहा जा रहा है कि शंकराचारियों ने जो है वो एतरास जताया है इसको भी विपक्षी डल जो है अलग-अलग तरीके से आगे रख रहे है जंता की बीच में ले जा रहे हैं आप इस पर क्या बताना चाहिए हम स्री संकराचार जी को यहीं निवेदन करना चाहते हैं कि जहां भगवन पंडाल में थे फुले में थे कम से कम अप्छट के नीचे आ रहे हैं इस बात की खुसी होने की करण आपको आना चाहिए बहुत सारे विपक्षी दल और नेता ऐसे हैं जो श्री राम और रामचरित मानस को लेकर अलग तरह के बयान देते हैं उनको आप क्या कहना चाहिए यह सब नास्तिक हैं जो राम जी के बारे में बयान गलत दे रहे हैं और विपक्षी के लोग ऐसे ही होते हैं कि कुछ भी हो तो एक बार मतलब एजन्डा अपना खड़ा करना चाहते हैं उनका क्या एजन्डा है उनका वो तो ये भी कह रहे हैं कि ये जो मंदिर है ये सुप्रिम कोड बन वा रहा है इसमें मोदी जी ने कुछ नहीं किया विपक्षी दलों का कहना है कि राम पर राजनीती कर रहे है सत्ता पक्ष जो है लेकिन राम पर राजनीती नहीं होनी चाहिए लेकिन हमारी तो आस्था का विशह है इसलिए हम राम नाम को भुनाते नहीं है उन विपक्षी दलों को आप क्या कहेंगे जो ये कहते हैं कि राम मंदिर जो है वो दो हजार चौबिस के चुनाओं में वोट मांगने के लिए बनवाया गया है यहीं कोई बात नहीं है, 2022 से हिसाइद बन रहा है और यहाँ काम चारो ओर हो रहा है तलाब, सड़क, रोड, मकान, मंदिर, हर चीज का निरुमार हो रहा है, मंदिर कहीं नहीं हर चीज का निरुमार हो रहा है एक सवाल ये भी उठाया था विपक्षी दलोंने कि अधूरे मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा हो रहे या आप चुकि महंत में आप उसके बारे में क्या समझाना चाहेंगे यही तो समझाना चाहते हैं जो लोग समझ नहीं पा रहे हैं भगवान वहां खुले में थे कम से कम च्छत उनको मिल रही है तो यह मतलब खुसी की बात है यह सब बाते नहीं सोचना चाहिए सोमनात मंदिर की बेग तसवीर सामने आई उसमें भी दिखाया गया कि गरभगरे बनते ही वहांपर प्रान पतिष्ठा की गई यहां पर भी गरभगरे तयार है प्रान पतिष्ठा की जा रही है लेकिन फिर भी विपक्षिदलिये कह रहे हैं कि यह तो अधूरा मंदिर है जहां पर प्राण पतिष्ठा कर रहे हैं वो भी राजनीती के लिए ये बात गलत है ये बेद अंसार सास्त के अंसार पंडितों के अंसार सब कुछ के अंसार ही बन रहा है हो रहा है प्रधान मंत्री मोदी जो है वो 11 दिन का इस समय कड़ा वरत उन्होंने लिया हुआ है और इस पर कहा जा रहा है कि वो सक्त भिस्टर पर सोएंगे मतला वो हम भिस्टर भी नहीं सो सकते ये कौन सा नियम होता इसके बारही और ये कोकर सकते हैं जो करी हैं यह 100 करोड जिनता वासियों के लिए कर रहे हैं, सनातन धर्म के लिए कर रहे हैं 500 साल बाद ऐसा मौका आया है, मोदी जी है, योगी जी है सरकार BJP की केंदर में भी है, राज्ये में भी है, राम मंदिर भी बन रहा है काशी का काया कलपू और मतुरा की भी बात हो रही है तो ये बताईए देश के विपक्ष को आप क्या कहना चाहेंगे बहुत सारे विपक्षी दल है कोई सनातन धर्म को कोरोना कह रहा है कोई उसको डिंगू मलेरिया बता रहा है कुछ लोग श्रीराम पर सवाल उठाते थे उन लोगों को आप क्या कहेंगे आपको क्या लगता है, सनातन पर क्यूं सवाल उठाएं, क्या वज़य है, कौन है ये लोग और क्या मनशाहें? इनकी मांसा यही है कि हिंदू राष्ट ना होने पाए, मंदिर ना बने, इनके सब की सोच है. अच्छा हिंदू राष्ट्र से आपका क्या आर्थ है? क्या होना चाहिए हिंदू राष्ट्र में? इसकी परिकल्पना आपके लिए क्या है? जो लोग सोचते हैं हम यह धर्म के लिए जगरा करते हैं और चोटी जातियों को तुछ मानते हैं यह सी कोई सोच गलत है सब को सोचिए हिंदू राश्ट होने के कारण सभी लोग ठक कर से कहेंगे कि हम हिंदू हैं कोई जात में बताएगा बर बहुत से दल ऐसे हैं जो जाती की बात कर रहे हैं जाती कर जंगर्ना की बात कर रहे हैं जातियों के लिए कहा जाता है कि हम उनकी लड़ाई लड़ रहे हैं यह सब उनकी सोच है हम तो राम भक्त हैं हमको इससे में रहने दीजिए आप महंत है इसकी प्रेणा आपको कहां से मिली कि आप यही करना है और आ अश्रवाद है, हनुमान जी का भी आश्रवाद है, उन्हीं से जुड़े हुए कुछ श्लोक या दोहे हमारे दर्श्रकों के लिए सुना दीजे, दोहे, श्लोक, स्रीगुर चेरन सरोज, रजनी जमन मकुर सुधार, बर्ना और अगबर विमन जसु, जोधाय को फल चार, हनुमान जी का नाम हमने ले लिया, आप कोई राम भजन भी हो जाए, सिरी राम चंद्र किरपाल भजन मन, हरण भव भैदारूणम, नव कंजलोचन कंजमुक, करे कंजमुक, कंजारूणम, कंधर्व यंगडिते अमेत चबिनव, नील नीरदे शुन्धरम, पठपीत मानव, नडेत रुचि सुच, नोमी जनक, सुतावरम, बजदीन बंदु, सिरी राम का नाम है, वो राम का नाम लिए, और दीपक जलाएं, और खुसिया मनाएं, और दीपावाली भब बत्री को से मनाएं बाइस जनुरी को, आप इस दीपावली पर क्या करने जा रहे हैं, ये कहा जा रहा है, 500 साल बाद ऐसी दीपावली आई, हम सब लोग भी बहुत खुसा हुसा आईगा है, और हम सब लोग दीपावाली के तरह दीपक जलाएंगे, यहां राम परेड़ी पर, और श्री राम जी का दर्सन करने जाएंगे, और खुसिया मनाएंगे, ये बहुत धन्यवाद, बहुत शुप कामना है आपको, न्यूज जेटीन आयोध्या